इस वीडियो में लाइव डेवों प्रोसेस बजाएंगे how to update photo and signature in ICI SSP portal साथ ही guidelines भी बताएंगे photo and signature की किस format में update करना कितना maximum size होना चाहिए अगर आप चैनल पर न्यू है तो please channel को subscribe कर लिजे और वीडियो को like कर दीजे आपको CA course related update देखने को मिलता रहेगा हमिसा तो बिना time waste के चलते हैं अपने topic के और सबसे पहले हम photo and signature की guidelines को जानेंगे सबसे पहले हम photo की requirements जानेंगे आपका 80% face visible होना चाहिए और साथ ही जो background होना चाहिए वह white होना चाहिए आपकी red eyes नहीं होनी चाहिए और साथ ही आप Google या caps वगएर का use ना करें और जो आपका format रहेगा वह सिस्टम लेगा नहीं passport size photo है उसी का requirement है यहाँ नीचे लिख रहा है 4.5 cm by 3.5 cm ओके अब हम जानेंगे signature की requirements को आपको जो signature है वह white blank page पर black ball pen से signature होना चाहिए साथ ही आपका जो maximum size है वह 80 के भी तक होने वाला है और जो आपका format है वह jpg या jpeg यह format होने वाला है बस यही कुछ requirements है signature है साथ ही आपका जो 6 cm by 2 cm यह format है आपका यह signature की requirements थी और photo की requirements मैंने आपको बता दी इसी तरह से आप अपना photo और signature अप्लोड कर लीजेगा बना लीजेगा मतलब अप्लोड कैसे करना वह मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आपको ब्राउजर पर आ जाना है अब आपको यहां सर्च करना है icai omsi AI की official website आ जाएगी the institute of Chartered Accountancy of India आपको simply इस पर कलिक करना है जैसे आप इस पर किलिक करते हो आपको पेज अच्छे से open होने देना है अब आपके सामने से इंटरफेस आएगा यहाँ पर आपको श्क्रोल डाउन करना है यहाँ पर आपको self-service पोरटल जैसे आपको स्क्रीन में हो रहा है इसको SSP Portal बोलते हैं आपको इस पर क्लिक करना है जैसे आप इस पर क्लिक करते हो आप लोगिन पेज पर आ जाओगे यहां पर लोगिन कैसे करना है इस वीडियो को लिंक मैंने आपको description में दे रखा है how to login ICI SSP Portal आप उस वीडियो को देखके लोगिन कर लीजेगा मैं आप लोगिन कर लेता हूँ सबसे पहले रिष्टे से नंबर डाला है उसके बाद अपना password लोगिन पर क्लिक करना है जैसे आप लोगिन पर क्लिक करते हो आप लोगिन हो जाओगे आपको थोड़ा वेट करना है पेज को अच्छे से open होने देना इसमें थोड़ा time लगता है मैं page अच्छे से open होने देता हूँ है सबसे पहले आपको यह cut कर लेना इसको side में आपको यह close कर लेना close करने के बाद आपके यहाँ profile से हो जाएगी यहाँ पर side में आपको update basic profile का अप्टेट बोफाल पर क्लिक करना है जैसे आप अपड़ेट प्रोफाल पर क्लिक करते हो आपके सामने ऐसे इंटरफेस आएगा यहां आपको इसका अच्छी तरह से उपन हो जाने देना है जैसे यह उपन हो आपको simply click करना है जैसी आप इस पर click करते हो मैंने requirements सारी बता रखें आपको किस तरीक से upload करना है आपको simply उस पर click करना है draw file here यह browser to upload जैसे आप इस पर click करते हो आप अपने computer screen पर mobile screen पर आ जाओगे जो आपके file है आपको file चूज करके upload कर देनी है हाँ पर success लिखा जाएगा जैसी आप upload करते हो ऐसी आपको signature करना है signature को upload करने के बाद आपको simply scroll down करना है यहाँ पर आपको iagric option दिख रहा होगा आपको simply उस पर click करना है उसके बाद internet otp पर click करना है अब आपके सामने अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं अगर आता है तो एक बार चेक कर लिजेगा स्कूल डाउन करके submit वाला option आता है तो आप एक बार फिर से submit पर click कर दीजेगा आपकी file submit हो जाए यही process तब photo and signature को upload करने का और guidance भी मैंने आपको बता दिये अगर आप चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को subscribe पर लिजे और वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजेगा तो मिलते हैं ऐसे किसी ओर टोपिक पर तब तक के लिए bye take care and all the best for your exam and CA journey